हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? फ्रेंड्स, कई बार ऐसा होता है जब हम अपने वर्डप्रेस थीम को चेंज करते हैं या फिर हम चाहते हैं कि जो हमारी वर्डप्रेस की वेबसाइट है उसके डिज़ाइन को हम चेंज करना चाहते हैं, या फिर हम कोई अपनी नई वेबसाइट बना रहे होते हैं लेकिन उसमें जो हमारा डाटा होता है, जो हमारा यूज़र का डाटा होता है, उसको हम अपनी नई वेबसाइट में लाना चाहते हैं। तो आज के वीडियो में हम सीखेंगे आप किस तरीके से अपने यूज़र का डाटा, अपने Orders और अपने Products को भी किस तरीके से आप माइग्रेट कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। फ्रेंड, जैसे कि आप देख सकते हो, मैंने ऑलरेडी एक ई कॉमर्स वेबसाइट यहाँ पे क्रिएट की हुई है वर्डप्रेस के ऊपर। तो चलिए अब हम अपनी वेबसाइट के डैशबोर्ड पे चलते हैं। फ्रेंड्स, अब हम अपनी वेबसाइट के डैशबोर्ड पे आ गए। तो फ्रेंड्स, जब हम यहाँ पे WooCommerce में जाते हैं ना, Orders पे क्लिक करते हैं, तो ये ऑर्डर है हमारे वेबसाइट्स पे। तो आज की वीडियो में हम सीखेंगे हम किस तरीके से इन Orders को अपने किसी दूसरे नई वेबसाइट पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके अलावा ये Products हैं, Products को भी हम किस तरीके से एक वेबसाइट से दूसरे वेबसाइट में माइग्रेट कर सकते हैं। तो उसके लिए हमें कुछ प्लगइन्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो प्लगइन्स को डाउनलोड करने के लिए आपको सिंपली गूगल पर सर्च करना है Makaz, M A K A Z। Makaz search करने पे आपको जो फर्स्ट लिंक शो होगा मकाज डॉट इन, उसको आपको ओपन कर लेना है। फ्रेंड्स, इस वेबसाइट का डायरेक्ट लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप उस लिंक पे भी क्लिक करके इस वेबसाइट पे आ सकते हो। तो जैसे कि फ्रेंड्स आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको वर्डप्रेस के बहुत सारे प्रीमियम प्लगइन्स एंड थीम्स बहुत ही कम रेट पे मिल जाते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, आप यहाँ पे अगर कोई वेबसाइट बनवाना चाहते हो तो वो भी फ्रेंड्स आप सिर्फ फोर ट्रिपल नाइन यानी पाँच हज़ार रुपये में बनवा सकते हो। उसके लिए आपको इस नंबर पे कॉल करना होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम अपने प्लगइन को डाउनलोड कर लेते हैं। प्लगइन डाउनलोड करने के लिए हमको सिंपली यहाँ पे सर्च करना है Import. फ्रेंड्स, Import सर्च करने पे आपको यहाँ पे ये प्लगइन शो होगा, all in one WooCommerce import export suite. Friends, आपको इस प्लगइन को डाउनलोड कर लेना है। इस प्लगइन का प्राइस सिर्फ टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ है। इस प्लगइन को डाउनलोड करने का डायरेक्ट लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप उस लिंक पे भी क्लिक करके इसे डाउनलोड कर सकते हो। मैंने इसे ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है। चलिए फ्रेंड्स, अब हम अपनी वेबसाइट के डैशबोर्ड पे चलते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे एंड प्लगइन्स में जाएंगे एंड ऐड न्यू पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स, अपलोड प्लगइन पे क्लिक करेंगे, चूज फाइल पे क्लिक करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये जो बंडल है हमने इसे डाउनलोड किया है, तो इसको सबसे पहले हमें एक्सट्रैक्ट कर लेना है। तो यहाँ से मैं इसे एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये एक्सट्रैक्ट हो गया है। तो अब हम एक्सट्रैक्टेड फोल्डर को ओपन करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस बंडल में आपको ये मेन प्लगइन मिल जाता है और साथ में इसके एड ऑन्स आपको यहाँ पे मिलते हैं। तो सबसे पहले हम इस मेन प्लगइन को इंस्टॉल कर लेते हैं। इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करेंगे।
तो फ्रेंड्स हमारा प्लगइन इंस्टॉल हो गया है, इसे अब हम एक्टिवेट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा जो प्लगइन है एक्टिवेट हो गया है, ये देख सकते हो आप, import export for WooCommerce wrapper. और इसके अलावा हमें यहाँ पे भी मेन्यू में भी ये शो हो जाता है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे आपको इसकी सेटिंग्स वगैरह भी मिल जाती हैं और साथ में यहाँ पे आपको इसका डॉक्यूमेंटेशन मिल जाता है। इस डॉक्यूमेंटेशन पे क्लिक करके आप इसको किस तरीके से यूज़ कर सकते हो ये सारी डिटेल आप यहाँ से ले सकते हो। तो अभी के लिए मैं आपको दिखाता हूँ ये किस तरीके से वर्क करता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे हमें ये ऑप्शन आ गया है Export Import करने का। तो सबसे पहले हम यहाँ पे जनरल सेटिंग्स पे क्लिक करते हैं और इसकी सेटिंग्स वगैरह देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमें सबसे पहले ऑप्शन मिलता है डिफ़ॉल्ट Import बैच काउंट का। तो यहाँ पे हमें सेट कर लेना है, आप Products हो गए या फिर Orders वगैरह हो गए, जो भी हम यहाँ पे Import करना चाहते हैं वो कितने कितने बैचेस में Import हो। मैं अभी के लिए यहाँ पे 50 कर देता हूँ, फिफ्टी के हंड्रेड ही कर देता हूँ मैं यहाँ पे। और यहाँ पे डिफ़ॉल्ट Export बैच काउंट है, ये भी हंड्रेड है, तो इसको मैं हंड्रेड ही रहने देता हूँ। इसके अलावा यहाँ पे हम एडवांस सेटिंग्स में जाएंगे तो यहाँ पे मैक्सिमम एग्जीक्यूशन टाइम वगैरह है, तो ये थर्टी है, तो मैं इसको थर्टी से थोड़ा बढ़ा देता हूँ, मैं इसको वन ट्वेंटी कर देता हूँ। Block third party plugin hooks while importing, तो इसको ऐसे ही रहने देते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पे दूसरे सेटिंग्स वगैरह हैं, तो अभी के लिए इन सभी को मैं बाय डिफ़ॉल्ट रहने देता हूँ और इसे यहाँ पे अपडेट सेटिंग्स पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे फ्रेंड्स अब हमने अपनी जो बेसिक सेटिंग्स है वो कर ली है। तो अब चलिए मैं आपको दिखाता हूँ ये प्लगइन किस तरीके से वर्क करेगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे Export पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मुझे ऑप्शन मिल रहा है select a post type to export. तो यहाँ पे हमें सेलेक्ट करना है। तो अभी यहाँ पे कुछ भी शो नहीं हो रहा क्योंकि हमें जो भी Export करना है या फिर Import करना है उसका जो एड ऑन है हमें पहले इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले चाहता हूँ हमारे जितने भी Orders हैं, ये जो Orders हैं हमारे पास, इनको Export करना, ताकि मैं जब दूसरी वेबसाइट बनाऊँ या इस वेबसाइट के थीम को चेंज करूँ और इसमें कुछ सेटिंग्स वगैरह करूँ तो जो मेरे Orders का डाटा है वो सेव रह जाए, या फिर दूसरे जो मैं वेबसाइट क्रिएट करूँ उसमें ये Orders डिटेल जो भी है हमारी वो चली जाए। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ऑर्डर का जो एड ऑन है वो ऐड करता हूँ। तो यहाँ प्लगइन्स में जाएंगे, ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे, अपलोड प्लगइन पे क्लिक करेंगे, चूज फाइल पे क्लिक करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट एड ऑन्स इसके मिलते हैं। जो फर्स्ट एड ऑन आपको दिख रहा है यहाँ पे कूपन का है। अगर आप अपने वेबसाइट के जो Coupons को Export या Import करना चाहते हैं तो आपको ये एड ऑन इंस्टॉल करना है। सेकंड है जो Orders का है, और फिर ये Products का है, और ये Products रिव्यू का है। और अगर आप चाहते हो Reviews वगैरह भी आप Export या Import करें जो आपके कस्टमर ने आपकी वेबसाइट पे डाला है, तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हो। फिर सब्सक्रिप्शन का है, अगर आपने सब्सक्रिप्शन प्लान है आपके वेबसाइट में कोई, तो वो भी आप यहाँ से Export Import कर सकते हो। और उसके बाद है यहाँ पे users का, तो आपके जितने भी users हैं वो भी आप अपनी नई वेबसाइट जो आप क्रिएट कर रहे हो अपनी पुरानी वेबसाइट से Export कर सकते हो। तो चलिए सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको ऑर्डर का जो है Export करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैंने ऑर्डर वाले एड ऑन प्लगइन को सेलेक्ट कर लिया है, ओपन पे क्लिक करते हैं, इंस्टॉल नाउ पे क्लिक कर देंगे।
तो ये हमारा जो एड ऑन प्लगइन है ऑर्डर का, वो हमने एक्टिवेट करना है यहाँ पे। तो ये हमारा प्लगइन एक्टिवेट हो गया है। तो अब दोबारा से हम यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे मैं Export पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए अब जो हमें ऑर्डर को जो है Export करने का ऑप्शन मिल रहा है। तो यहाँ पे हम ऑर्डर को सिलेक्ट कर लेते हैं और सिलेक्ट इसको नेक्स्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम एडवांस Export सेलेक्ट किया हुआ है ऑलरेडी। तो अब यहाँ पे हम स्टेप थ्री पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आप अपनी सेटिंग्स वगैरह कर सकते हो, जैसे total number of order export, तो यहाँ पे अनलिमिटेड है, कितने जो Orders आप Export करना चाहते हो तो यहाँ पे अनलिमिटेड ही रहने देते हैं इसको। फिर ऑर्डर आईडी वगैरह यहाँ पे आप डाल सकते हो। इसके अलावा जो आप कुछ Orders को स्किप करना चाहते हो तो यहाँ पे आप सेट कर सकते हो। और इसके अलावा जो ऑर्डर स्टेटस है तो यहाँ पे आप सेट कर सकते हो कि किस ऑर्डर स्टेटस के ऑर्डर को ही आप सिर्फ Export करना चाहते हो। यहाँ पे तो ऑल ऑर्डर सेलेक्टेड है, लेकिन अगर आप यहाँ पे चाहते हो कि भाई सिर्फ कंप्लीटेड ऑर्डर ही Export हो तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हो। और यहाँ पे मैं आपको दिखाने के लिए भी सिर्फ ऑल ऑर्डर कर दूंगा। और Products वगैरह आप चाहते हो किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट का ही जो Export हो वो भी कर सकते हो। ईमेल आईडी उसी तरह कूपन वगैरह अगर यूज़ हुआ हो या यहाँ पे आप किस डेट से किस डेट तक का जो है आपको Export करना है वो भी आप यहाँ से कर सकते हो। अभी के लिए मैं सभी को बाय डिफ़ॉल्ट रखूँगा और मैं सभी जितने भी ऑर्डर है मेरी वेबसाइट के अंदर उन सभी को मैं Export करूँगा। तो अब इसके बाद जो है फोर्थ स्टेप पे हम क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख रहा है एडवांस, ये सिर्फ एडवांस सेटिंग्स में मिलेगा आपको। अगर आप क्यों Export करना चाहते हो तो उसमें सिंपली जो बेसिक डिटेल है आपके Orders की वो Export हो जाएंगी। तो यहाँ पे सारी डिटेल्स हैं और कस्टम मेटा मेटा डाटा वगैरह भी यहाँ पे है, वो भी Export हो जाएगा। और ये मेटा, हिडन मेटा है तो इसको भी मैं Export कर देता हूँ। मीन्स कि मैं अपने वेबसाइट में जितने भी डिटेल्स वगैरह हैं सभी को मैं Export कर देता हूँ यहाँ पे। तो ये फिर इसके बाद हम फिफ्थ स्टेप पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे फ्रेंड्स हमें ऑप्शन मिलता है एक्सक्लूड ऑलरेडी Export. इससे पहले आपने अगर कोई ऑर्डर वगैरह जो Export किया होगा तो उसको स्किप करना चाहते हो या नहीं, इन सारे के ऑप्शन है यहाँ पे। एक्सक्लूड लाइन आइटम्स वगैरह जो आप इसमें ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरीके के जो अपने डाटा को Export करना चाहते हो। और यहाँ पे ऑप्शन है कि आप जो Export लाइन आइटम्स है उसको किस तरीके से कर रखना चाहते हो, डिफ़ॉल्ट मोड है या सेपरेट कॉलम है या सेपरेट रो है। तो मैं यहाँ पे सेपरेट रो सेलेक्ट कर लेता हूँ ताकि आपको अच्छी तरीके से दिखे। यहाँ पे आपको Export फाइल का जो है नाम डाल देना है, तो यहाँ पे मैं नाम डाल देता हूँ ऑर्डर, Orders. तो यहाँ पे मैंने Orders डाल दिया है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है कि जो Export फाइल फॉर्मेट है वो किस फॉर्मेट में होगा। को चूज़ कर सकते हो, या तो आप CSV file में Export कर सकते हो या फिर XML file में Export कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे CSV रहने देता हूँ। और इसके अलावा फ्रेंड्स आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो जो आपके जो Products हैं किस में सेपरेट होंगे, तो यहाँ पे मैं कॉमा ही रहने देता हूँ। और इनेबल FTP export, तो इसको मैं नो कर देता हूँ यहाँ पे। और एडवांस ऑप्शन में देखते हैं क्या है। तो एडवांस सेटिंग्स में friends include BOM in export file है, तो इसको अभी हम इनेबल नहीं करते हैं।
और ये export in batches of hundred, ठीक है, ये भी हमने जो हंड्रेड सेट किया था। इसके बाद फ्रेंड्स अब यहाँ पे हम Export पे क्लिक कर देंगे। अब फ्रेंड्स यहाँ पे हमें फाइल डाउनलोड करने का ऑप्शन आ गया, तो इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। तो ये हमारी जो है सी एस वी फाइल जो है डाउनलोड हो गई है। मैं तो इसे ओपन करके आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी जो है इस तरीके से सभी Orders यहाँ पे हमें जो है Export हो गए हैं जो हमारी वेबसाइट में थे। ये ऑर्डर नंबर्स वगैरह आप देख सकते हो, ऑर्डर आईडी वगैरह, और इसके अलावा ये सारी चीज़ें ऑर्डर डिटेल्स यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमारे वेबसाइट में थे। तो फ्रेंड्स हमने अपने वेबसाइट के Orders को Export कर दिया है। अब फ्रेंड्स इसके अलावा मैं आपको जो हमारे वेबसाइट के जो Products हैं उनको भी Export करके दिखाता हूँ। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ, प्लगइन्स में जाएंगे, दोबारा ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे, अपलोड प्लगइन पे क्लिक करेंगे, चूज़ फाइल पे क्लिक करेंगे। अब फ्रेंड्स हमें यहाँ पे जो प्रोडक्ट का एड ऑन है उसे सेलेक्ट कर लेना है एंड ओपन पे क्लिक करेंगे और इंस्टॉल नाउ पे क्लिक कर देंगे। अब इसे हम एक्टिवेट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स अब हमने प्रोडक्ट का एड ऑन एक्टिवेट कर लिया है। तो अब दोबारा से यहाँ पे हम जाएंगे, Export पे क्लिक करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स अब हमें यहाँ पे ऑर्डर के साथ Products को भी Export करने का ऑप्शन शो होने लग गया है। प्रोडक्ट और उसकी कैटेगरी और टैग्स वगैरह भी यहाँ पे हम Export कर सकते हैं। तो अभी के लिए मैं यहाँ पे प्रोडक्ट को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे मैं इसको Export करता हूँ। एडवांस सेटिंग्स को पे हम सेलेक्ट करेंगे और ये सारी चीज़ें जो हम बाय डिफ़ॉल्ट ही रहने देंगे पहले की तरह ही। इसके बाद फ्रेंड्स ये इन सभी को हम मेटा डाटा है इसको भी हम बाय डिफ़ॉल्ट रहने देते हैं। और तो फ्रेंड्स यहाँ पे भी हम मोस्ट ऑफ चीज़ें डिफ़ॉल्ट ही रहने देंगे पहले की तरह ही। यहाँ पे हमें एडवांस ऑप्शन भी हम इसको बाय डिफ़ॉल्ट ही रहने देते हैं और यहाँ पे Export पे हम क्लिक कर देते हैं। अब फ्रेंड्स यहाँ से हम अपने Products को डाउनलोड कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स अब हमारे Products की डिटेल भी जो है यहाँ पे डाउनलोड हो गई है CSV file में। तो हमारे Products की सारी डिटेल यहाँ पे आप देख सकते हो डाउनलोड हो गई है। तो अब हम इस CSV file का यूज़ करके अपने दूसरे वेबसाइट में जो हमने क्रिएट की है अपने Orders और अपने users और अपने Products जो भी हमारा डाटा है इस वेबसाइट का उससे दूसरे वेबसाइट में Import कर सकते हैं। तो अभी के लिए फ्रेंड्स मेरे पास कोई दूसरी वेबसाइट नहीं है, तो मैं आपको इसी वेबसाइट में Import करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले ये जो Orders हैं सभी Orders को मैं डिलीट कर देता हूँ। तो ये जितने भी Orders हैं इनको मैं डिलीट कर देता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स अब हमने अपनी इस वेबसाइट के सारे Orders जो हैं डिलीट कर दिए हैं। मैं आपको पेज भी रिफ्रेश करके दिखाता हूँ। अब हमारे इस वेबसाइट में एक भी ऑर्डर नहीं है। और साथ ही मैं आपको यहाँ पे Products भी डिलीट कर देता हूँ। यहाँ पे मैं तो ये सारे Products मैं डिलीट कर देता हूँ यहाँ पे।
तो फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हो हमने सारे Products भी डिलीट कर दिए। मैं अब आपको वेबसाइट में भी दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे हमारे वेबसाइट से सारे Products डिलीट हो गए हैं। तो फ्रेंड्स अब मैं आपको दिखाता हूँ हम किस तरीके से Products और अपने Orders को Import करते हैं। Import पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम सेलेक्ट करेंगे हमें क्या Import करना है। तो सबसे पहले मैं अपने Products Import करूँगा। तो यहाँ पे मैंने प्रोडक्ट सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद फ्रेंड्स हम स्टेप टू पे क्लिक करेंगे। एडवांस है, ये एडवांस ही रहने देंगे और ये यहाँ से आप आपको सेलेक्ट करना है जो आपका जो फाइल है वो कहाँ पे है। मेरे कंप्यूटर में ही है तो मैं लोकली सेलेक्ट कर लेता हूँ। और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ डाउनलोड्स में तो ये Products का जो CSV file है तो इसे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं ओपन पे क्लिक कर दूँगा। इसके बाद हम यहाँ स्टेप थ्री पे क्लिक करेंगे और ये सारे हम जो है बाय डिफ़ॉल्ट ही रहने देते हैं और स्टेप फोर पे क्लिक करते हैं और इन सभी को स्किप Import न्यू Products वगैरह ये सभी हम बाय डिफ़ॉल्ट रहने देंगे। और इसके बाद फ्रेंड्स हम यहाँ पे Import पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे हमने Import पे क्लिक कर दिया है और यहाँ पे हम फ्रेंड्स Import पे क्लिक कर देते हैं। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमें शो हो रहा है Import कंप्लीटेड और जो सारे हमारे Products हैं यहाँ पे Import हो गए हैं। आ, तो अब हम इसे कट कर देते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे हम Products पे जाएंगे, ऑल Products पे क्लिक करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमारे सारे Products यहाँ पे हमें अब शो होने लग गए हैं। और इसके साथ यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे Orders पे, तो यहाँ पे अब हमारे पास कभी कोई ऑर्डर भी नहीं है। तो यहाँ पे अब हम ऑर्डर को भी Import करते हैं। तो यहाँ पे हम Import पे क्लिक करेंगे और अब हम यहाँ पे ऑर्डर सेलेक्ट करेंगे और स्टेप टू पे क्लिक करेंगे। तो ऑर्डर भी हमें लोकली सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे हम अपने ऑर्डर का जो CSV file है ये ऑर्डर इसे हम सेलेक्ट कर लेते हैं एंड ओपन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद स्टेप थ्री पे क्लिक करते हैं और इन सभी को हम बाय डिफ़ॉल्ट ही रहने देते हैं और हाइड मेटा ये भी हमने सब सेलेक्ट ऑलरेडी किया हुआ है। तो स्टेप फोर पे क्लिक करेंगे और इसके बाद फ्रेंड्स अब हम Import पे क्लिक करते हैं और जो हमारे Orders हैं वो भी Import होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमारे सारे ऑर्डर भी यहाँ पे Import हो गए हैं। यहाँ पे हमें शो हो रहा है Import कंप्लीटेड। तो इसे हम कट कर देते हैं और अब मैं आपको दिखाता हूँ Orders पे जा करके Orders पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए फ्रेंड्स हमारे सारे Orders यहाँ पे हमें शो होने लग गए हैं। तो देखा फ्रेंड्स कितने इजी तरीके से आप अपने वेबसाइट का डाटा Export और Import कर सकते हो। ये आपके लिए बहुत यूज़फुल होगा अगर आप अपनी वेबसाइट के थीम को चेंज करना चाहते हो या फिर अपनी अपनी वेबसाइट को बिल्कुल नया क्रिएट करना चाहते हो और उस टाइम आप अपने वेबसाइट का जो भी डाटा है उसको आप Export कर सकते हो। और जब आप अपने वेबसाइट को कम्प्लीटली डिज़ाइन कर लो, अपने हिसाब से मॉडिफाई कर लो, उसके बाद अपने सभी डाटा को आप Import कर सकते हो अपनी वेबसाइट में। या फिर आपने अपने कोई नई वेबसाइट बनाई है और उस वेबसाइट में आप अपने पुरानी वेबसाइट का डाटा जो है यूज़र डिटेल्स, Orders, Products वगैरह Import करना चाहते हो तो इस प्लगइन का यूज़ करके आप इजी तरीके से कर सकते हो। एंड फ्रेंड्स यहाँ पे आपको मैं बता दूँ टू नाइन्टी नाइन में आपको पूरा पैकेज मिलेगा, मीन्स कि मेन प्लगइन भी मिलेगा और उसके सारे एड ऑन्स भी मिलेंगे। तो देखा फ्रेंड्स कितने इजी तरीके से आप अपनी वेबसाइट के डाटा को Export और Import कर सकते हो। तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं इस तरीके की वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you friends.